नमस्कार। आशा करता हूँ आप अपने घर में स्वस्थ होंगे और बच्चों के साथ, परिवार के साथ अच्छा समय व्यतीत कर रहे होंगे। अगर आपके पास समय हो तो एक कविता आपके बीच में प्रस्तुत कर रहा हूँ, इसे सुनकर अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। कविता है भूखी चिड़िया की कहानी। Gorakh Pandey की एक कविता है, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगेगी। एक थी चिड़िया, चिड़िया भूखी थी, उड़ी दाने की खोज में, दाना था खूंटे के भीतर बंद। चिड़िया बढ़ई से बोली, बढ़ई भाई बढ़ई भाई, दाना खूंटे में बंद है, क्या खाऊं क्या पीऊं, क्या लेके जाऊं परदेस। बढ़ई ने खूंटा चीरा, खूंटे से दाना निकला, दाना उड़ा फुर, चिड़िया दाने के पीछे उड़ी, दाना उड़कर जा गिरा राजा के गोदाम में। गोदाम पर संतरी था। संतरी से चिड़िया बोली, संतरी भाई संतरी भाई, दाना गोदाम में बंद है, क्या खाऊं क्या पीऊं, क्या लेके जाऊं परदेस। संतरी ने मंत्री को खबर दी, मंत्री ने राजा को खबर दी, राजा ने सिपह सालार को बुलाया, सिपह सालार ने फैसला करने को मुंसिफ बैठाया। मुंसिफ ने पोथे पलटे, मुंसिफ ने की जिरह, भूखी क्यों थी चिड़िया? खामखा भूखी थी अगर, तो दाने का पीछा क्यों किया? दाना जो अपनी मर्जी से आ गिरा राजा के गोदाम में। खबर फैली कानों कान, अखबारों में छपी चिड़िया बनाम दाने के मुकदमे की। भूखी थी चिड़िया इसलिए गुनहगार थी, मारी गई चिड़िया जो भूखी थी। धन्यवाद।